Welcome to the channel RB fantasy seven. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले अमेरिकन बास्केटबॉल लीग का जो मैच खेला जाने वाला है फोनिक्स वर्सेस क्लेवलैंड के बीच में। दोनों टीम में कंपैरिजन करें तो पॉइंट टेबल पर फोर्थ एंड सेवन्थ पोजीशन वाली टीम है, जहां पर रिसेंटली चार में से तीन मैच विनिंग के साथ आ रही क्लेवलैंड और रिसेंटली चार में से एक भी मैच विन कर पाई नहीं फोनिक्स। उसका बहुत बड़ा रीज़न है कि यहाँ पर बकर जिसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा ये टीम डिपेंडेंट है, वो फिलहाल इंजरी के चलते अनअवेलेबल है। और आज का मैचेस में भी कुछ की इंजरी अपडेट्स है जिसके बारे में वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन लाइनअप में अगर कोई अनएक्सपेक्टेड चेंजेस होते हैं, न्यू इंजरी अपडेट्स आती है तो फाइनल टीम और फाइनल अपडेट के लिए Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना, जिसकी लिंक आपको मिल जाएंगे कमेंट बॉक्स में और वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। दोनों लिंक अगर वर्क नहीं करते तो Telegram पर सर्च करना at the rate R B fantasy seven, सारे अपडेट्स आपको मिल जाएंगे यहाँ से। बात करेंगे दोनों टीम की तरफ से probable starter plus injury update. सबसे पहले फोनिक्स, तो फोनिक्स की तरफ से दो ऐसे प्लेयर है जैसे कि यहाँ पर क्रिस पाउल और उसी के साथ साथ कैमरॉन जॉन्स, इनके ऊपर गेम टाइम डिसीजन है यानी क्वेश्चनेबल है। क्रिस पाउल हो सकता है खेलेंगे या फिर नहीं भी खेलेंगे। कैमरॉन जॉन्स प्रोबेबल यहाँ पर खेलने के चांसेस कम है, लेकिन खेलेंगे भी तो यहाँ पर रिकवरी करे इंजरी से, ज़्यादा टाइम यहाँ पर खेलेंगे नहीं, तो इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक फिलहाल हमारे लिए नहीं रहेंगे। लेकिन अगले आने वाले मैचेस पर इन पर ध्यान रखना क्योंकि अपने टीम के लिए एक बेस्ट और इंपॉर्टेंट प्लेयर है। ओवरऑल जो इस टीम की स्टार्टिंग लाइनअप रहेंगे, क्रिस पाउल अगर आज का मैच खेलेंगे, अभी यहाँ पर क्वेश्चनेबल है जब यहाँ पर मैं वीडियो बना रहा हूँ, अगर यहाँ पर आज का मैच खेलेंगे तो खेलेंगे एज यहाँ पर स्टार्टर और इनकी तरफ से रेगुलरली अपनी टीम के लिए परफॉर्मेंस अच्छा आ रहा है। और दोनों टीम के बीच में रिसेंटली अभी यहाँ पर हेड टू हेड मैच हुआ तो उस हेड टू हेड मैचेस के प्लेयर परफॉर्मेंस भी हम यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। बाकी स्टार्टिंग लाइनअप क्रिस पाउल खेलेंगे तो स्टार्ट करेंगे point guard, shooting guard position से स्टार्ट करेंगे सेलमेंट, पावर फॉरवर्ड सेक्शन से Mike Bridges, small forward section से क्रेग और सेंटर पोजीशन से स्टार्ट करेंगे डिएंड्रे एंटनी। ये इस टीम की स्टार्टिंग लाइनअप है। इंपॉर्टेंट प्लेयर और उसी के साथ साथ स्टार प्लेयर की बात करो क्रिस पाउल और डिएंड्रे एंटनी, इन दोनों का रोल इंपॉर्टेंट रहेगा। जब ये यहाँ पर बकर आउट है तो ये दोनों आपको ऑफेंस में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव देखने को मिलेंगे। माइक ब्रिजेस की तरफ से परफॉर्मेंस अच्छा है, लेकिन ओवरऑल फील्ड गोल से इन्होंने काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया है लास्ट मैचेस में। जितने भी शॉट्स यहाँ पर रिसेंटली मैचेस में यहाँ पर ये शूट कर रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा शॉट्स यहाँ पर इन्होंने मिस किए। अगर लास्ट मैच देखेंगे ज़्यादा टाइम के लिए इसको छोड़कर कुछ खास इन्होंने परफॉर्मेंस दिया नहीं है। टेन इन्होंने फील्ड गोल से शॉट्स अटेम्प्ट किए, आउट ऑफ यहाँ पर दो ही इनके कनेक्ट हो पाए थे, जिसमें यहाँ पर फ्री थ्रो के चलते अच्छा यहाँ पर पॉइंट से उन्होंने पॉइंट दिए थे। ओवरऑल यहाँ पर इनका परफॉर्मेंस अभी तक यहाँ पर रिसेंटली चार पाँच मैचेस से इतना कुछ खास आया नहीं और वैसे भी इनके क्रेडिट इन्होंने काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ किए। जो परफॉर्मेंस आ रहा है, एक तो यहाँ पर डिएंड्रे एंटोनी अपनी टीम के लिए परफॉर्मेंस दे रहे हैं, क्रिस पाउल लास्ट मैच में इंजर हो गए थे, आज का मैच में क्वेश्चनेबल है। अगर आज का मैच यहाँ पर ये नहीं खेले तो वाशिंगटन जूनियर ऐसे प्लेयर है जिस पर आप यहाँ पर ग्रैंड लीग में ध्यान रख सकते हो। हो सकता है स्टार्टिंग लाइनअप में भी आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पर क्रिस पाउल आउट होने की वजह से वाशिंगटन जूनियर ही एक ऐसे प्लेयर है जो इनके पोजीशन पर खेल सकते हैं एज यहाँ पर बॉल हैंडलर, तो ज़रूर आप इन पर ध्यान रखना। ओवरऑल जो इस टीम की तरफ से जो हेड टू हेड मैचेस में परफॉर्मेंस आया था, अभी भी यहाँ पर जो रिसेंटली फिफ्थ जनवरी को इसी टीम के अगेंस्ट वहाँ पर खेले थे, क्रिस पाउल और डिएंड्रे एंटनी टॉप स्कोरर रहे थे। उसके बाद सेलमैन की तरफ से ठीक ठाक आया था, माइक ब्रिजेस ने फील्ड गोल से शॉट्स काफ़ी ज़्यादा लिए थे, लेकिन इन्होंने भी यहाँ पर स्ट्रगल किया था। सैरी करे थे एज यहाँ पर स्टार्टर खेले थे, क्योंकि यहाँ पर क्रेग खेले थे एज ए बेंच प्लेयर, लेकिन क्रेग यहाँ पर स्टार्ट करे और परफॉर्मेंस भी क्रेग की तरफ से लास्ट मैचेस में आया, तो आज के मैचेस के लिए भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट पिक। अब यहाँ पर क्लियरली जो इंपॉर्टेंट अपडेट रहेंगे क्रिस पाउल के ऊपर, अगर आज का मैच नहीं खेलेंगे तो फिर से आपके लिए की प्लेयर रहेंगे वाशिंगटन, इन पर थोड़ा सा ध्यान रखना, हो सकता है आज के मैचेस में ये स्टार्टर भी देखने को मिलेंगे, क्योंकि क्रिस पाउल के सब्स्टिट्यूशन पर यही खेले थे और बॉल हैंडलिंग करते हुए इन्होंने लास्ट मैच में सात असिस्ट भी दिए थे, तो आपको स्टार्टिंग लाइनअप में डेफिनेटली ये प्लेयर देखने को मिलेगा अगर क्रिस पाउल नहीं खेलते। बाकी जो पाइना है ये भी अनअवेलेबल है, तो ओवरऑल जो यहाँ पर एक ही प्लेयर इनके पास अवेलेबल बॉल हैंडलर जो कि यहाँ पर वाशिंगटन है, टाइम अच्छा खेलेंगे और यहाँ पर एज ए स्टार्टर के लिए तो ग्रैंड लीग में आप एक टीम ज़रूर ऐसे ट्राई कर लेना जिसमें यहाँ पर आप उनको वाइस कैप्टन बना सकेंगे। बाकी जो इस टीम की तरफ से जो इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेंगे, एक तो यहाँ पर स्मॉल लीग के लिए क्रेग लियांड्रा एंटनी क्रिस पाउल खेलते तो उनको ट्राई कर लेना, अगर नहीं खेलते तो माइक ब्रिजेस का रोल इंपॉर्टेंट रहेगा और वाशिंगटन को आप अपने टीम में इजीली पिक करवा सकते हो। ये हुआ इस टीम की तरफ से बेंच टेन प्लस यहाँ पर स्टार्टर बेंच में ज़्यादा कुछ प्लेयर अवेलेबल नहीं है और जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो एक ही वाशिंगटन जूनियर मुझे लग रहा है, जिनको यहाँ पर मैंने आपको रिकमेंड किया है। सेकंड साइड एक लेवल लास्ट मैच अपने यहाँ पर जो परफॉर्मेंस आएगा आयरलैंड की तरफ से परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा लास्ट मैचेस में इंजरी के चलते ये भी परेशान थे। इनके ऊपर गेम टाइम डिसीजन है, प्रोबेबली खेलेंगे या फिर नहीं खेलेंगे अभी यहाँ पर कंफर्म नहीं है, लेकिन कंफर्म है यहाँ पर मिचेल, इनको लास्ट मैच पे रेस्ट दिया गया था और ये आज का मैच के लिए अवेलेबल है। अगर गार्लैंड नहीं खेलते तो फिर से आपको स्टार्टिंग लाइनअप में देखने को मिलेंगे क्रिस लिबर्टी, ये कुछ यहाँ पर प्रोबेबली चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। अगर गार्लैंड खेलते तो क्रिस लिबर्टी खेलेंगे as a bench player. Overall जो बाकी की स्टार्टिंग लाइनअप है आपको ओकेरो स्टार्ट करते हुए देखने को देखने को मिलेंगे। स्मॉल फॉरवर्ड सेक्शन से पावर फॉरवर्ड सेक्शन से स्टार्ट करेंगे मोबली और सेंटर पोजीशन से स्टार्ट करेंगे अलीन। ये इस टीम की स्टार्टिंग लाइनअप है। इस टीम में स्टार प्लेयर और इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करूँ तो मिचेल, इनको लास्ट मैच पे रेस दिया गया था, आज के मैचेस के लिए अवेलेबल है। स्टार प्लेयर है और एस पी चॉइस के लिए सबसे अच्छी पिक आपको देखने को मिलेंगे। ऐसा यही यहाँ पर रिसेंटली कुछ दो तीन गेम पहले यहाँ पर करियर हाई और उसी के साथ साथ ओवरऑल सीजन हाई का परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया है शूटिंग से। इंपॉर्टेंट प्लेयर है और परफॉर्मेंस अच्छा आने की वजह से इनका कॉन्फिडेंस भी ज़रूर बूस्ट हुआ होगा। आप इनसे तरह इनके तरफ से काफ़ी अच्छा एक्सपेक्ट कर सकते हो। अलीन इंपॉर्टेंट पिक आपके आपके लिए आज के मैचेस के लिए रह सकते हैं। पॉइंट प्लस रिबाउंड दोनों सेक्शन से परफॉर्मेंस देंगे क्योंकि सेंटर पोजीशन से खेल रहे हैं। मोबली पर ध्यान रखना, ग्रैंड लीग में स्मॉल लीग के लिए जो पिक रहेंगे, एक तो गार्लैंड खेलते तो इन पर ये आपके लिए अच्छी पिक रहेंगे। ओकेरो एज ए क्रेडिट से ट्राई कर सकते हो। मिचेल और अलीन यहाँ पर काफ़ी अच्छी पिक रहेंगे स्मॉल लीग के लिए। मोबली पिक रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए। ये प्लेयर ऐसा प्लेयर है जो कि यहाँ पर रेगुलरली तो नहीं, लेकिन यहाँ पर एक दो मैचेस के बाद अच्छा परफॉर्मेंस देकर आता है। लास्ट मैचेस में अलिन की तरफ से ठीक ठाक आया था, ठीक ठाक आया था यहाँ पर मोबली की तरफ से भी। Chris Liberty as a starter के लिए थे, आज का मैच गार्लैंड नहीं खेलेंगे तो ये भी आपको आज का मैच स्टार्ट करते हुए देखने को मिलेंगे। गार्लैंड की तरफ से अच्छा परफॉर्मेंस आया था, लेकिन यहाँ पर थोड़े से इंजरी से परेशान लास्ट मैचेस में भी देखने को मिले थे। ओके यहाँ पर एज ए स्टार्टर करेंगे क्रेडिट से और चाहो तो आप इनको ट्राई कर सकते हो। लास्ट मैच में थोड़ा सा स्ट्रगल किया था, लेकिन स्टिल अगर यहाँ पर आज का मैच यहाँ पर गार्लैंड भी खेलते और मिचेल भी खेलते तो उस सिनारियोज में आप यहाँ पर ओकेरो को ड्रॉप कर कर चले जा सकते हो, क्योंकि यहाँ पर ओकेरो के लिए वहाँ पर ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंस रहेंगे नहीं।
हेड टू हेड मैचेस में जो प्लेयर परफॉर्मेंस आया था क्रिस लिबर्टी आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेंगे। क्रिस लिबर्टी ना लास्ट क्रिस लिबर्टी का लास्ट मैचेस का परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा रहा था। मिचेल की तरफ से यहाँ पर थोड़ा सा डिफेंसिव ये मैच चला था, दोनों टीम की तरफ से फील्ड गोल से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया था, लेकिन स्टिल मिचेल की तरफ से ठीक ठाक परफॉर्मेंस आया था। अलिन ने फील्ड गोल से ज़्यादा शॉट्स लिए नहीं थे, लेकिन यहाँ पर रिबाउंड के चलते एक ठीक ठाक पॉइंट दिए थे। Mobley six point eight rebound one assist और टू स्टील के चलते ठीक ठाक आया था। ओकेरो ज़्यादा टाइम यहाँ पर खेलते नहीं है, नाइनटीन मिनट खेलकर सेवन पॉइंट फोर रिबाउंड और एक असिस्ट के चलते एवरेज परफॉर्मेंस आया था। और जो इस टीम की तरफ से बेंच स्ट्रेंथ है, अगर यहाँ पर गार्लैंड और मिचेल दोनों खेलते हैं तो क्रिस लिबर्टी के लिए आज का मैच यहाँ पर खेलेंगे एज ए बेंच प्लेयर और बेंच से भी खेलेंगे तो ओवरऑल अराउंड यहाँ पर ट्वेंटी मिनट ट्वेंटी फाइव मिनट या फिर ट्वेंटी फाइव प्लस मिनट यहाँ पर ये प्लेयर खेलता हुआ आपको देखने को मिलेगा। Osman second best bench player है जो कि यहाँ पर बैकअप फॉरवर्ड खेलेंगे, बैकअप सेंटर से खेलेंगे केवन लोनी। यही इस टीम की तरफ से दो बेस्ट बेंच प्लेयर है, बाकी जो थर्ड फोर्थ यहाँ पर प्लेयर है, फोर्थ प्लेयर के लिए यहाँ पर स्टीवंस को यूज़ कर लेते हैं या फिर रूटो नीटो जैसे प्लेयर होंगे जिनके यहाँ पर यूज़ किया जा सकता है, लेकिन नीटो के लिए आज के मैचेस में चांसेस कम रहेंगे अगर गार्लैंड और मिचेल दोनों यहाँ पर खेलेंगे, क्योंकि यहाँ पर बैकअप गार्ड पोजीशन से इनके पास लिबर्टी अवेलेबल है, बैकअप फॉरवर्ड से ओस्मान और स्टीवंस अवेलेबल है और बैकअप सेंटर से यहाँ पर इनके पास अवेलेबल है लव, इनका ही यहाँ पर यूज़ किया जाता है। लास्ट मैच का जो बेंच प्लेयर का परफॉर्मेंस आया था वो ओस्मान और लव की तरफ से काफ़ी अच्छा आया था। नीटो को चांसेस मिल रहे हैं क्योंकि यहाँ पर एक तो लास्ट मैचेस में गार्लैंड के लिए नहीं थे और गार्लैंड जब यहाँ पर आज का मैच खेले तो यहाँ पर मिचेल को उन्होंने रेस दिया गया था, इसके चलते बैकअप गार्ड पोजीशन से यहाँ पर नीटो का यूज़ किया गया है। और गार्लैंड अभी भी यहाँ पर इंजरी से रिकवर कर रहे हैं और लास्ट मैच में जैसे इन्होंने स्ट्रगल किया है मुझे नहीं लगता आज का मैच खेलेंगे, तो रिटो का जो रोल रहेगा वो भी आज के मैचेस के लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट रहेगा। चार बेस्ट बेंच प्लेयर जो भी यहाँ पर इंजरी पर डिपेंडेंट रहेगा नीटो का टाइम, लेकिन यहाँ पर नहीं खेलते। लिबर्टी यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप में आपको देखने को मिलेंगे। उस्मान का रोल इंपॉर्टेंट रहेगा, इंपॉर्टेंट रहेंगे लव, पॉइंट प्लस रिबाउंड दोनों सेक्शन से इनकी तरफ से आप परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर सकते हो। ओवरऑल जो मेरे यहाँ पर डेमो DREAM11 TEAM रहने वाले मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आज का मैच यहाँ पर क्रिस पाउल और गार्लैंड दोनों भी यहाँ पर नहीं खेलते तो वाशिंगटन स्टार्टिंग लाइनअप में देखने को मिलेंगे। ये टीम में मेरे डिफॉल्ट रहने वाले मिचेल और क्रिस लिवर मेरे टीम में रहने वाले, माइक ब्रिजेस के लिए मेरे टीम में जगह बनेंगी। क्रेग यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप पे रहेंगे तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। डैन एंटनी का रोल इंपॉर्टेंट रहेगा। अलिन रेगुलरली परफॉर्मेंस दे रहे हैं, बचेंगे nine point five credit. Nine point five credit में आप यहाँ पर अपने टीम में एक तो यहाँ पर उस्मान को ट्राई कर लेना या फिर आपके पास एक अच्छी ऑप्शन रहेंगी सेलमेंट की। ये दोनों पिक आपके लिए काफ़ी बेस्ट रहेंगी। और थोड़ा सा अगर आप डिफरेंशियल ट्राई करना चाहते हो तो लव के पास भी एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी रहती है, पॉइंट प्लस रिबाउंड से ये भी परफॉर्मेंस देते। तो ये मेरी फिलहाल यहाँ पर एक डेमो DREAM11 TEAM रहेंगी। अगर आज का मैच यहाँ पर खेलेंगे गार्लैंड या फिर आज का मैच यहाँ पर खेलते क्रिस पाउल, इन दोनों में से कोई एक तो वहाँ पर मेरे टीम में फाइनल टीम में चेंजेस रहेंगे। फिलहाल यहाँ पर जैसे लास्ट मैचेस के सिनारियोज रहे थे, लास्ट मैचेस में गार्लैंड यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर चलते वक्त यहाँ पर इनको दिक्कतें हो रही थी। क्रिस पॉल तो लास्ट मैच में यहाँ पर इंजरी के चलते पूरा टाइम भी खेले नहीं थे, स्टार्टिंग में ही यहाँ पर बाहर हो गए थे।
उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर मैंने यहाँ पर ये टीम बनाई और लाइनअप में जो भी चेंजेस होंगे उसके अकॉर्डिंग फाइनल टीम आपको Telegram चैनल पर मिल जाएंगे। अगर लाइनअप पे चेंजेस नहीं होते इस टीम के साथ यहाँ पर मिचेल रहने वाले मेरे यहाँ पर कैप्टन, वाइस कैप्टन से चॉइस के लिए यहाँ पर डिएंड्रे एंटनी काफ़ी अच्छी चॉइस रहेंगे। अगर क्रिस पाउल खेलते हैं तो क्रिस पाउल को चाहो तो आप यहाँ पर एज ए वाइस कैप्टन बना सकते हो, लेकिन जिस तरीके से लास्ट मैच में इंजर हो गए थे उसके चलते यहाँ पर डिएंड्रे एंटनी को यहाँ पर एज यहाँ पर वाइस कैप्टन यानी पीपी बनाना सेफ है। ये मेरी demo DREAM11 TEAM, final team और फाइनल अपडेट रहेंगे Telegram चैनल पर फाइनल लाइनअप आने के बाद। Hope guys you have to like this video. If you have then do not forget to like, share and subscribe. Thank you for watching.